और इसी तरह से डिफरेंशिएटर अगर मैं लूं, y t is equal to d by d t of x t, ये भी हमेशा लीनियर सिस्टम ही होगा। ए एक्स टी का अगर डिफरेंशिएशन करना हो, ए कांस्टेंट हो तो कांस्टेंट हमेशा डिफरेंशिएशन से क्या आ जाता है, आपने पढ़ा होगा, बाहर आ जाता होगा। तो ए एक्स टी के लिए आउटपुट क्या आएगा, d by d t of A x t, A बाहर आ जाएगा तो d by d t of x t बचेगा, A into d by d t of x t is y t, A y t, तो that is homogeneity principle is satisfied. X one t plus x two t का डिफरेंशिएशन अगर आपको करना हो तो मैं ये लिख सकता हूँ d by d t of x one t plus d by d two of x t two लिख सकता हूँ कि नहीं। अगर मैं लिखूँ d by d t of x one t plus x two t तो मैं डिस्ट्रीब्यूट कर सकता हूँ किसको, डिफरेंशिएशन को। मैं लिख सकता हूँ d by d t of x one t plus d by d t of x two t. तो ये एक्स वन टी के लिए आउटपुट वाई वन टी है, एक्स टू टी के लिए वाई टू टी, तो overall output y one t plus y two t हो गया, तो सुपर पोजिशन भी क्या होगा, सेटिस्फाई। तो इंटीग्रेटर और डिफरेंशिएटर आप हमेशा याद रखिए, किसी भी फॉर्म में गिवन हो, हमेशा कैसे सिस्टम होते हैं, लीनियर। जब डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में मैं सिस्टम को लिखने लगूंगा तब लीनियरिटी चेक करने का तरीका बदल जाएगा, क्योंकि डिफरेंशियल इक्वेशन नॉन लीनियर भी हो सकता है, डिफरेंशियल इक्वेशन लीनियर भी हो सकता है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन अगर लीनियर वाला होगा तो लीनियर सिस्टम होगा, नॉन लीनियर वाला होगा तो वो नॉन लीनियर सिस्टम होगा। ठीक है, तो लीनियरिटी पे इतने डिस्कशन काफ़ी है, बाकी जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा जो पूछे गए हैं तो उनसे आपको और क्लैरिटी हो जाएगी। चेक यही करना है। तो हमेशा ए एक्स टी को जेड टी माना करो, x one t plus x two t को आप हमेशा क्या माना करो, पी टी। सीधे आउटपुट लिखो, बाद में वैल्यूज पुट करके उसको रिलेट कर दो कि वो सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं। सिंपली यही तरीका है और कोई तरीका नहीं है। ठीक है, अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो है जिसमें मैक्सिमम लोग फंसते हैं, टाइम इनवेरिएंस और टाइम वेरिएंस। ठीक है, कैसे चेक करेंगे कि सिस्टम टाइम वेरिएंट है कि टाइम इनवेरिएंट है। ठीक है, तो चेक करने का क्या तरीका है, अगर एक सिस्टम है, मैं थोड़ा सा डिस्कशन कर लेता हूं, फिर सीधे मैं क्वेश्चन कराऊंगा, फिर क्वेश्चन से कुछ चीज़ें आप याद रखिएगा जिससे आप दे-, देख के डायरेक्ट बता सकते हो कि सिस्टम कैसा है आपका, सिस्टम गिवन सिस्टम कैसा है आपका। ठीक है, एक कोई सिस्टम है जिसमें एक्स टी के लिए आउटपुट क्या जनरेट हो रहा है, वाई टी हो रहा है। ठीक है, अब अगर मैं कहूं, अगर सिस्टम ऐसा है शिफ्टेड इनपुट, शिफ्टेड इनपुट कुछ भी हो सकता है, टी नॉट प्लस भी हो सकता है, टी नॉट माइनस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। शिफ्टेड इनपुट के लिए अगर आपका आउटपुट सेम अमाउंट से शिफ्ट हो जाए। एक्स टी के लिए अगर वाई टी है तो x of t minus t naught के लिए आउटपुट क्या आ जाए, y of t minus t naught. जितने अमाउंट से इनपुट को शिफ्ट करो उतने ही अमाउंट से अगर आपका आउटपुट भी शिफ्ट हो जाए तो ऐसे सिस्टम को कहते हैं टाइम इनवेरिएंट सिस्टम। इनपुट में जितने शिफ्टिंग करी आउटपुट में भी उसी अमाउंट में शिफ्टिंग हो जाए तो ऐसे सिस्टम को हम कहते हैं टाइम इनवेरिएंट। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो सिस्टम को क्या कहेंगे, सिंपली टाइम वेरिएंट सिस्टम। अब देखिए इसको चेक करने का क्या तरीका, ये तो डिफिनीशन हो गई कि टाइम वेरिएंट क्या होता है, टाइम इनवेरिएंट। हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम सिंपली क्या करेंगे, पहले x of t minus t naught को इनपुट लेंगे, इस x of t minus t naught को मैं जेड टी मान लूंगा, ये भी एक इनपुट ही है, शिफ्टेड इनपुट है जेड टी। जेड टी के लिए आउटपुट लिखूंगा y dash t. X t के लिए अगर वाई टी है तो x of t minus t naught के लिए कोई आउटपुट आएगा y dash t. Y dash t को मैं डिनोट कर लूंगा इक्वेशन वन से। फिर मैं क्या करूंगा, वाई टी और एक्स टी के रिलेशन में कुछ रिलेशन होगा, एक शिफ्टिंग कर दूंगा किसमें, आउटपुट में कितने अमाउंट की, टी नॉट अमाउंट की, जितनी शिफ्टिंग मैंने यहाँ इनपुट में की थी। तो मैं पहले शिफ्टेड इनपुट के लिए आउटपुट निकालूंगा वाई डैश टी, फिर आउटपुट को शिफ्ट करूंगा t by t, t naught amount से, मतलब टी को रिप्लेस करूंगा टी माइनस टी नॉट से, जो इनिशियल रिलेशनशिप था वाई टी और एक्स टी का। अगर ये y t minus t naught और वाई डैश टी सेम आ गए तो कहूंगा सिस्टम टाइम इनवेरिएंट है। अगर ये दोनों डिफरेंट आ गए तो क्या कहूंगा, सिस्टम टाइम वेरिएंट है। सिंपली यही तरीका है, शिफ्टेड इनपुट के लिए आउटपुट निकालूंगा वाई डैश टी, फिर आउटपुट को शिफ्ट करूंगा same amount t minus t naught से। अगर ये दोनों सेम तो टाइम इनवेरिएंट, अगर सेम नहीं तो सिस्टम कैसा आ जाएगा, टाइम वेरिएंट। तो अब मैं अभी दो तीन पॉइंट आपको याद कराने वाला हूं कि जिससे आप देख के अगर वो चीज प्रेजेंट है तो आपको चेक करने की जरूरत नहीं है, सीधे आप कह दोगे कि सिस्टम कैसा है, टाइम वेरिएंट। अगर वो चीज प्रेजेंट नहीं है फिर आपको क्या करना पड़ेगा, जो मैंने प्रॉपर्टी बताई कि चेक कैसे करते हैं सिस्टम का टाइम वेरिएंस, वो आपको निकालना पड़ेगा। पहले शिफ्टेड के लिए आउटपुट लिखो, फिर आउटपुट को शिफ्ट करो, दोनों चीजों को मैच करो। मैच हो गया तो time variant, time invariant, match नहीं हुआ तो सिस्टम क्या आएगा, टाइम वेरिएंट। तो जैसे मैंने जो एग्जाम्पल पहले किए थे वही ले लेता हूं। पहले एक एग्जाम्पल मैंने किया था two x t plus three. अब मैं क्या लूंगा, ये पहला रिलेशनशिप है, एक्स टी के लिए आउटपुट क्या है, वाई टी, ये ओरिजिनल रिलेशनशिप है, इसको इक्वेशन फर्स्ट दे दो। अब मैं शिफ्टेड इनपुट लेता हूं x of t minus t naught, इसको मैं मान लेता हूं एक इनपुट ये भी तो है जेड टी, तो जेड टी के लिए मैं आउटपुट लिखता हूं वाई डैश टी, जैसा मैंने वहां बताया था। तो क्या होगा, अगर एक्स टी इनपुट है तो ये आउटपुट है, जेड टी इनपुट है तो क्या आउटपुट आएगा, two into z of t plus three. Z t की वैल्यू रख दो यहां से तो यह आएगा two into x of t minus t naught plus क्या थ्री। ये इक्वेशन हो गया टू।
अब मैं जो आउटपुट इनिशियल था उसमें कितने अमाउंट की शिफ्टिंग करूंगा, जितना यहां पे मैंने इनपुट को शिफ्ट किया था, that is y of t minus t naught. मैंने क्या किया, इसमें शिफ्टिंग करी कितने अमाउंट की, टी नॉट अमाउंट की, मतलब मैंने टी को कहां से मैप किया, टी माइनस टी नॉट से। मैंने शिफ्टिंग आपको सिखाई थी, t is replaced by t minus t naught. तो जैसे मैं टी को टी माइनस टी नॉट से रिप्लेस करूंगा लेफ्ट साइड में, दूसरे साइड में भी टी कितने से रिप्लेस होगा, जहां जहां टी होगा वहां वहां टी क्या आ जाएगा, टी माइनस टी नॉट। तो दूसरे साइड भी करते हैं, two into x of t की जगह क्या आ जाएगा, टी माइनस टी नॉट। बाकी चीजें तो एज इट इज रहेंगे कांस्टेंट। तो आप ध्यान से देखो वाई डैश टी और y of t minus t naught same है कि नहीं, from equation 2 and from equation 3 ये दोनों चीजें क्या दिख रही हैं आपको, सेम दिख रही हैं। तो ये कैसा सिस्टम है, टाइम इनवेरिएंट सिस्टम है। लेकिन दूसरा एग्जांपल लेते हैं यहीं पे, y t is equal to t x t. दूसरा एग्जांपल लेते हैं y t is equal to t x t. अब देखो इसमें ये इक्वेशन ओरिजिनल इक्वेशन हो गया, इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप। अब मैं एक शिफ्टेड इनपुट लूंगा z t, that is x of t minus t naught. इसके लिए आउटपुट क्या होगा, वाई डैश टी मैं लिखता हूं। एक्स टी के लिए आउटपुट टी एक्स टी है, तो जेड टी के लिए आउटपुट क्या होगा, टी इंटू जेड टी। अब जेड टी की वैल्यू रख दो यहां से, तो टी इंटू क्या आ जाएगा, x of t minus t naught. ये इक्वेशन 2 हो गया। अब ओरिजिनल इक्वेशन जो है उसमें आउटपुट में कितने की शिफ्टिंग कर दो, सेम अमाउंट जितना आपने इनपुट में शिफ्ट किया था। तो टी को कितने से रिप्लेस कर दो, टी माइनस टी नॉट से। तो अगर इस साइड टी को टी माइनस टी नॉट से रिप्लेस किया तो दूसरे साइड जहां जहां टी आया होगा वहां वहां क्या आएगा, टी माइनस टी नॉट, क्योंकि ये एक रिलेशनशिप है। इधर मैं चेंज करूंगा लेफ्ट साइड में तो राइट साइड में भी वो चीज क्या होगी, चेंज होगी, क्योंकि ये मैपिंग है। तो मैंने यहाँ टी को टी माइनस टी नॉट से रिप्लेस किया तो राइट साइड में जहां जहां टी होगा वहां टी माइनस टी नॉट आएगा। तो यहाँ आएगा टी माइनस टी नॉट, यहाँ भी टी था और यक्स में भी टी था, टी माइनस टी नॉट। ये दोनों चीजें सेम हैं क्या, नहीं है। यहाँ t into x of t minus t naught है, यहाँ t minus t naught into x of t minus t naught है। तो y dash t is not equal to y of t minus t naught. तो ये सिस्टम कैसा आ गया, टाइम वेरिएंट सिस्टम। अभी आपने इसको देखा था कैसा सिस्टम आया था, linear, but it is a time variant system. जबकि इस सिस्टम को देखा था आपने नॉन लीनियर आया था, लेकिन कैसा सिस्टम आया, ये टाइम इनवेरिएंट सिस्टम आया। ठीक है, तो आप एक चीज आप और याद रखो, क्या याद रखो, अगर इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप लिखते वक्त, जैसे मैं लिख रहा हूं y of t is equal to t into x of t plus two, इस तरह का रिलेशन मैंने लिख दिया। अगर इनपुट या शिफ्टेड इनपुट अगर आपके आउटपुट रिलेशनशिप में आया है, क्योंकि इनपुट भी हो सकता है, शिफ्टेड इनपुट भी हो सकता है, x of t minus two भी हो सकता है, टी प्लस टू भी हो सकता है, टी माइनस वन भी हो सकता है। अगर इनपुट या शिफ्टेड इनपुट का कोफिशिएंट, यहां टी की जगह मैं ले लेता हूं साइन टी, कुछ भी हो सकता है, साइन टी ले लेता हूं, ठीक है।
अगर इनपुट या शिफ्टेड इनपुट का कोफिशिएंट इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप में अगर किसका फंक्शन आ जाए, टाइम का फंक्शन आ जाए, वो साइन टी हो जाए, यहाँ टाइम का फंक्शन टी हो गया, यहाँ कॉस टी आ जाए, यहाँ टी स्क्वायर आ जाए, यहाँ ई की पावर टी आ जाए, किसका कोफिशिएंट, इनपुट या शिफ्टेड इनपुट का कोफिशिएंट अगर टाइम का फंक्शन आ जाए तो सीधे सीधे आप याद रखना सिस्टम कैसा होगा, टाइम वेरिएंट सिस्टम होगा, नो डाउट। ठीक है, किसका कोफिशिएंट, इनपुट का या शिफ्टेड इनपुट का कोफिशिएंट अगर टाइम का फंक्शन आ जाए, चाहे टी आ जाए, चाहे टी स्क्वायर ई की पावर टी, यू टी आ जाए, साइन टी आ जाए, डेल्टा टी आ जाए, कुछ भी आ जाए टाइम का फंक्शन अगर इस शिफ्टेड इनपुट या इनपुट का कोफिशिएंट, तो सिस्टम हमेशा नो डाउट कैसा होगा, टाइम वेरिएंट। इसको भी चेक करना, सिस्टम आपका क्या आएगा, टाइम वेरिएंट आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, अब दूसरा केस एक और लेते हैं, y of t is equal to x of two t. ये बहुत ज्यादा पूछा गया क्वेश्चन है, या x ऑफ माइनस टी। ठीक है, अब देखो मैंने शिफ्टिंग और स्केलिंग इसीलिए आपको डिटेल में डिस्कस किया था, तो एक चीज आपको याद हो गई कि इनपुट या शिफ्टेड इनपुट का अगर कोफिशिएंट टाइम का फंक्शन आ जाए तो सीधे सीधे सिस्टम क्या होगा, टाइम वेरिएंट होगा। अगर नहीं आता है टाइम का फंक्शन तो सिस्टम को आपको चेक करना पड़ेगा कि टाइम वेरिएंट है कि नहीं है। ठीक है, अब ये इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप है। अब मैं ले लेता हूं input x of t minus t naught के लिए आउटपुट क्या जनरेट करेगा बताओ। सिस्टम क्या करता है, जो इनपुट है उसमें टू की स्केलिंग कर देता है, तो x of t minus t naught में अगर मुझे टू की स्केलिंग करनी हो तो आउटपुट क्या आएगा, y dash t for shifted input. Z t के लिए आउटपुट क्या आ जाएगा, जेड ऑफ टू टी। और अगर जेड टी की value x of t minus t naught है तो जेड ऑफ टू की टू टी की वैल्यू क्या होगी, मैंने टी को टू टी से मैप किया तो राइट साइड में जहां जहां टी होगा वहां टू टी आ जाएगा। टी नॉट कांस्टेंट है, कांस्टेंट में कोई मल्टीप्लीकेशन नहीं होगा। ये मैंने आपको बताया था जब शिफ्टिंग और स्केलिंग पढ़ाया था। मतलब सिस्टम कर क्या रहा है, स्केलिंग कर रहा है कितने अमाउंट से इनपुट की, टू अमाउंट से, और x of t minus t naught को स्केल करना है टू अमाउंट से, तो आपको क्या करना पड़ता है, टी को ए टी से रिप्लेस करना पड़ता है, ना कि two into t minus t naught करना पड़ता है। ठीक है, तो जेड ऑफ टू टी की वैल्यू कितनी है, यहीं से आपने निकाला, टी को मैप किया टू टी से, तो यहाँ भी टी मैप हो गया टू टी से, टी नॉट टी नॉट रहा, तो ये आ गया x of two t minus t naught. ठीक है, ये इक्वेशन टू आ गया। अब आप क्या करते हो, एक तो वाई डैश टी निकालते हो फॉर शिफ्टेड इनपुट आउटपुट, और फिर आप क्या कर देते हो, आउटपुट को शिफ्ट कर देते हो सेम अमाउंट से, तो y t minus t naught, यहाँ पे टी में कितने की शिफ्टिंग कर दी, टी नॉट की, टी माइनस टी नॉट। जैसे शिफ्टिंग करी, यहाँ पे लेफ्ट में टी को किससे रिप्लेस किया, टी माइनस टी नॉट से, तो राइट साइड में भी जहां जहां टी है वहां वो टी माइनस टी नॉट से क्या होगा, रिप्लेस होगा। तो राइट साइड में एक्स क्या है, टू, टी की जगह क्या आ जाएगा, टी माइनस टी नॉट, तो ये आएगा x of two t minus two t naught.
ये दोनों सेम है क्या? Y डैश टी और y of t minus t naught same नहीं है। System कैसा है? टाइम वेरिएंट। अब एक चीज और आप याद कर लो, अभी मैंने बताया था इनपुट या शिफ्टेड इनपुट का अगर कोफिशिएंट टाइम का फंक्शन आ गया तो सिस्टम टाइम वेरिएंट होगा। दूसरी चीज, अगर जो इनपुट है शिफ्टेड इनपुट हो चाहे नॉर्मल इनपुट हो, अगर उसमें स्केलिंग हुई है आउटपुट रिलेशनशिप लिखते वक्त, तो वो सिस्टम भी बाय डिफॉल्ट कैसा होगा? टाइम वेरिएंट ही होगा। जैसे मैं लिखूं y of t is equal to x of minus t, यहां भी स्केलिंग कितने से हुई? माइनस वन से। ये सिस्टम कैसा होगा? टाइम वेरिएंट। अगर मैं y of t is equal to लिख दूं x ऑफ साइन टी, ये कैसा सिस्टम होगा बताइए? क्या किया? एक्स टी इनपुट लिया और ये जनरेट क्या हो गया? X of sine t. X t input दिया था तो x of t t, t को कैसे मैच किया था? टू टी से। इसको कहते हैं लीनियर स्केलिंग। टी को टू टी से मैच करना, टी को ए टी से मैच करना, where a is a constant, इसको कहते हैं लीनियर स्केलिंग। लेकिन यहां कैसे स्केलिंग की है? टी को आपने मैच कर दिया है साइन टी से, तो ये स्केलिंग तो है लेकिन कैसी स्केलिंग है? नॉन लीनियर। तो स्केलिंग चाहे लीनियर करो चाहे नॉन लीनियर करो, सिस्टम आपका हमेशा कैसा आएगा? टाइम वेरिएंट ही आएगा। तो y t is equal to x of sine t भी कैसा सिस्टम है? टाइम वेरिएंट। यहाँ पे स्केलिंग हुई है किसकी? इनपुट एक्स टी की आउटपुट रिलेशनशिप लिखते वक्त। टी को माइनस टी करना भी स्केलिंग है, टी को ए टी करना, टी को साइन टी करना, टी को कॉस टी करना, टी को ई की पावर टी करना, ये भी कैसी है? स्केलिंग है। लेकिन इस स्केलिंग को कैसी स्केलिंग कहते हैं? नॉन लीनियर, क्योंकि साइन टी, कॉस टी, आपका ई की पावर टी, ये सारे नॉन लीनियर फंक्शन है। तो इस केस में भी सिस्टम कैसा होगा? टाइम वेरिएंट होगा। कैसा सिस्टम होगा? टाइम वेरिएंट। तो याद रखो, स्केलिंग चाहे लीनियर हो चाहे नॉन लीनियर हो, सिस्टम हमेशा क्या होगा? टाइम वेरिएंट। तो टाइम वेरिएंट के केस में दो चीजें आपको याद रखनी है। एक, शिफ्टेड इनपुट या इनपुट का अगर कोफिशिएंट आपका टाइम का फंक्शन आ जाए तो भी सिस्टम टाइम वेरिएंट होगा, या आउटपुट रिलेशनशिप लिखते वक्त अगर इनपुट की स्केलिंग हुई है, चाहे वो लीनियर स्केलिंग हुई हो या नॉन लीनियर स्केलिंग हुई हो, सिस्टम कैसा होता है? हमेशा टाइम वेरिएंट होता है। तो ये दो चीजें अगर दिख जाएं आपको इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप में, तो आपको चेक करने की जरूरत नहीं है, सीधे अप्लाई करो कि सिस्टम कैसा होगा, टाइम वेरिएंट। लीनियरिटी के लिए आपको होमोजेनिटी और सुपरपोजिशन फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे मैंने एक लिखा था system y of t is equal to log of x of t, ये सिस्टम कैसा है? टाइम वेरिएंट है कि टाइम इनवेरिएंट? तो आपको यहां पे स्केलिंग की गई है क्या? टी की स्केलिंग नहीं की गई है, टी को टू टी रिप्लेस करना, साइन टी से स्केलिंग। और क्या ऐसा है क्या एक्स टी का कोफिशिएंट टाइम का फंक्शन है? ऐसा नहीं है, ये तो एक्स टी ही किसी फंक्शन के अंदर चला गया है। तो अब यहां चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले x of t minus t naught के लिए आउटपुट लिखना पड़ेगा Y dash t. तो एक्स टी के लिए आउटपुट लॉग एक्स टी है, तो जेड टी के लिए आउटपुट क्या होगा, log Z t. Z t की वैल्यू रख दो x of t minus T naught, और आउटपुट को शिफ्ट करो by same amount, t replace करो टी माइनस टी नॉट से, क्या आ जाएगा लॉग ऑफ जहां जहां टी है वहां वहां टी माइनस टी नॉट। अगर ध्यान से देखो ये और ये दोनों चीज़ें सेम है कि नहीं, y t minus T naught और वाई डैश टी दोनों चीज़ें सेम है, तो ये कैसा सिस्टम है, टाइम इनवेरिएंट सिस्टम है। और लीनियरिटी के टर्म में ये सिस्टम कैसा था, मैंने बताया था लॉगरिथमिक फंक्शन है, कैसा सिस्टम है, नॉन लीनियर सिस्टम है, बट टाइम इनवेरिएंट सिस्टम है। कैसा सिस्टम है, टाइम इनवेरिएंट। अब टाइम इनवेरिएंट और टाइम वेरिएंट में एक बहुत ही अच्छा पार्ट क्या आता है चेक करने के लिए, अगर ध्यान से देखो इंटीग्रेटर के केस में क्या होगा उसको भी मैं बता देता हूं, आप केवल देख के बता सकते हो। अब देखो ध्यान से, इंटीग्रेटर हमेशा लीनियर सिस्टम होता है। अब मैं रिलेशनशिप लिख दूं y t is equal to x tau d tau. अब एक चीज बस याद रख लो, इसको मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, पहले इसको मैं प्रूफ कर देता हूं कि ये टाइम इनवेरिएंट सिस्टम है। देखो कैसे, ये लिमिट के लिए टाइम इनवेरिएंट है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, दो चीजें मैं बस प्रूफ करूंगा। अब x of t minus T naught के लिए आउटपुट क्या होगा, इसको मान लेते हैं जेड टी, आएगा output y dash t is equal to minus infinity to t, Z t है तो जेड टाउ डी टाउ हो जाएगा। अब इसको हम लिखते हैं दोबारा, क्या जेड टी को ब्रेक करते हैं minus infinity to t, x Z t is equal to x of t minus T naught, तो z of tau is equal to क्या होगा, टी को आपने किससे रिप्लेस कर दिया, टाउ से, तो जेड ऑफ टाउ कितना होगा, z x of tau minus T naught. अगर Z t z of t minus T naught है तो z of tau x of tau minus T naught होगा, tau minus T naught d tau. अब यहाँ पे जो है कांस्टेंट, इसको मैं हमेशा कोशिश करूंगा क्योंकि मुझे वाई टी इस टर्म में चाहिए, एक्स ऑफ टाउ के टर्म में, तो यहाँ जो कांस्टेंट है उसको मैं लिमिट में शिफ्ट करने की कोशिश करूंगा। तो एक चीज आपने पढ़ी होगी, अगर आपने, अ, बाउंडेड इंटीग्रेशन पढ़ा होगा जहां पे लिमिट्स डिफाइंड हो, तो अगर मैं यहाँ टाउ की जगह टाउ प्लस टी नाट कर दूं तो ये टी नाट कैंसिल हो जाएगा। अगर यहाँ टी नाट ऐड कर रहा हूं तो लिमिट में से क्या करना पड़ता है, टी नाट सब्ट्रैक्ट। यहाँ अगर टी नाट सब्ट्रैक्ट करता है यहाँ पे इनपुट में, तो यहाँ टी नाट क्या करना पड़ता है, ऐड। तो मैं शिफ्ट करता हूँ, मैं यहाँ पे टी नाट ऐड करूंगा तभी माइनस टी नाट कैंसिल होगा, तो यहाँ ऐड कर रहा हूँ तो यहाँ सब्ट्रैक्ट करूंगा, minus infinity minus T naught minus infinity रह जाएगा, टी माइनस टी नाट ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या बचेगा, टाउ की जगह tau plus T naught, T naught T naught cancel, tau बचेगा, यहाँ डी टाउ बचेगा। तो ये हो गया वाई डैश टी।
अब y of t minus t naught निकालो इस इक्वेशन से, t की जगह t माइनस टी नॉट रख दो दोनों साइड, तो जहां जहां t है वहां वहां क्या आ जाएगा, minus t naught, x of tau d tau. अगर ध्यान से देखो इसको और इसको दोनों चीजें सेम है कि नहीं, y dash t is equal to y of t minus t naught, मतलब एक ऐसा सिस्टम है, टाइम इनवेरिएंट सिस्टम है। लेकिन यही अगर मैं क्या करता, ये देखो सपोज माइनस इन्फिनिटी टू फाइव दे देता एक्स टाउ डी टाउ, अब सिस्टम कैसा होगा, अब सिस्टम कैसा होगा, फिर से मैं x of t minus t naught के लिए आउटपुट लिखता तो बस यहां पे चेंज होता, क्या हो जाता, ये माइनस इन्फिनिटी टू टी की जगह माइनस इन्फिनिटी टू फाइव आता जेड टाउ डी टाउ, यहां पे आता ये, यहां पे टी की जगह क्या आ जाता five minus t naught x of tau d tau, ये इक्वेशन क्या हो जाती टू। अब आपका ठीक है, तो शिफ्टेड इनपुट के लिए आउटपुट ये आ गया। अब मैं y of t minus t naught अगर फाइंड आउट करूं तो राइट साइड में जहां जहां क्या आया है, t आया है, वहां वहां क्या रखोगे, t माइनस टी नॉट। तो राइट साइड में कहीं t का फंक्शन दिख रहा है, कहीं भी t दिख रहा है आपको, कहीं भी t नहीं दिख रहा है। इसको इंटीग्रेट करोगे x of tau d tau को तो टाउ का फंक्शन आएगा, उसमें जब लिमिट कांस्टेंट फाइव रख दोगे टाउ की वैल्यू एक जगह, एक बार limit lower limit minus infinity रख दोगे तो ये कैसा फंक्शन आएगा, कांस्टेंट आएगा कि नहीं। एक्स टाउ डी टाउ का इंटीग्रेशन टाउ का फंक्शन आएगा, जब लिमिट एक बार फाइव रख दोगे तो वो एक कांस्टेंट बनेगा, जब एक बार लिमिट माइनस इन्फिनिटी रख दोगे तो भी वो एक क्या बनेगा, कांस्टेंट। और कांस्टेंट में कुछ शिफ्टिंग करोगे तो कोई फर्क पड़ेगा क्या, मैं कहूँ y t is equal to two है तो y of t minus t naught करोगे तो ये तो टू ही रहेगा ना, जब यहाँ टी है ही नहीं तो टी की जगह टी माइनस टी नॉट कहाँ से आएगा, तो यहाँ शिफ्टिंग का कोई फायदा नहीं होगा, ये रह जाएगा x of tau d tau. ये और ये इक्वेशन से देखो y dash t y of t minus t naught के बराबर है क्या, नहीं है। This is not equal to, यहाँ लिमिट फाइव माइनस टी नॉट है, यहाँ लिमिट फाइव है, मतलब एक कैसा सिस्टम है, टाइम वेरिएंट। तो अब एक चीज सिंपली आप याद रख लो, क्या याद रख लो, अगर इंटीग्रेटर आपका गिवन है, इंटीग्रेटर गिवन है माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी और टी, इन तीनों के अलावा लोअर लिमिट और हायर लिमिट दोनों की मैं बात कर रहा हूं, अगर लिमिट्स में माइनस इन्फिनिटी, इन्फिनिटी और टी ही यूज हुए हैं केवल और केवल, लोअर लिमिट और अपर लिमिट दोनों की बात कर रहा हूं, दोनों जगहों पे इन्हीं तीनों में से कोई चीज यूज हुई है, कौन कौन सी, माइनस इन्फिनिटी या तो प्लस इन्फिनिटी या तो टी, तभी इंटीग्रेटर टाइम इनवेरिएंट सिस्टम होगा। बाकी हर केस में वो कैसा सिस्टम होगा, टाइम वेरिएंट सिस्टम होगा। अगर एक भी लिमिट कांस्टेंट आ गई, कोई फाइनाइट कांस्टेंट जैसे फाइव, अब अगर मैं लिमिट ये कर देता माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, दोनों चीजें कहां से ली गई हैं, यहां से, ये भी सिस्टम कैसा होगा, टाइम इनवेरिएंट होगा। इनमें से कोई भी दो अगर लिमिट में आए हुए हैं, माइनस इन्फिनिटी, इन्फिनिटी या टी, अपर लिमिट और लोअर लिमिट में टी माइनस टी आएगा तो ये इसमें से नहीं है, माइनस टी आ गया तो भी वो सिस्टम कैसा हो जाएगा, टाइम वेरिएंट। तो अगर लोअर लिमिट और अपर लिमिट इन्हीं तीनों में से कोई वैल्यू है हर जगह तो सिस्टम टाइम इनवेरिएंट होगा इंटीग्रेटर का। अगर और कोई भी वैल्यू आ गई तो सिस्टम डेफिनेटली कैसा होगा, याद रखो टाइम वेरिएंट ही होगा। टाइम क्या होगा, वेरिएंट ही होगा। जैसे एक कांस्टेंट लिमिट आ गई, कांस्टेंट लिमिट कोई आ गई other than minus infinity and plus infinity, plus two आ गया, माइनस टू आ गया, फाइव आ गया, कुछ भी आ गया, सिस्टम हमेशा इंटीग्रेटर का क्या होगा, टाइम वेरिएंट ही होगा। तो याद रखो इन तीनों को, माइनस इन्फिनिटी, प्लस इन्फिनिटी और टी, तो लिमिट में इनके अलावा कुछ भी आ गया, चाहे वो लोअर लिमिट में इनके अलावा कुछ आ गया, चाहे अपर लिमिट में इनके अलावा कुछ आ गया, सिस्टम हमेशा कैसा होगा, टाइम वेरिएंट ही होगा। अब एक एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन करता हूं, तो इंटीग्रेटर मैंने बता दिया, ये बहुत ट्रिकी होता है, इस पे क्वेश्चन आते रहते हैं, तो आपको बस ये चेक करके आंसर लिख देना, आपको वहाँ ये सब कैलकुलेशन करने की ज़रूरत ही नहीं है। कैसे करते हैं वो मैंने थोड़ा बहुत डिस्कस कर लिया। एक क्वेश्चन अभी आया था एग्जाम में, x of tau cos tau d tau, ये पूछा गया क्वेश्चन था आई थिंक 2012 में। Y t is equal to minus infinity to x tau cos tau d tau where x t is input. ये कैसा सिस्टम है? अब यहां पे मैंने क्या बताया था, लिमिट की बात मैं कब कर रहा था, जब आपका अंदर क्या हो, केवल एक्स टाउ हो, क्या हो, इनपुट हो केवल, कोई और फंक्शन ना हो। अब अगर ध्यान से इसको देखो, यहां किया क्या गया है, अभी मैंने एक चीज बताई थी, अगर वाई टी को मैं क्या लिख दूं, cos t into x t लिखूं, अगर इनपुट या शिफ्टेड इनपुट का कोफिशिएंट टाइम का फंक्शन आ जाए तो मैंने बताया था सिस्टम क्या होता है, टाइम वेरिएंट होता है। तो यहां देखो कुछ नहीं किया गया है, एक्स टी को कास टी से मल्टीप्लाई किया गया है, फिर उसी को क्या कर दिया गया है, इंटीग्रेट तो कर दिया गया है। क्या किया गया है, पहले मल्टीप्लाई किया गया एक्स टी को कास टी से, इसको ले लिया गया एक्स वन टी, है ना, एक्स वन टी को ले लिया मैंने cos t into x t, और इसी एक्स वन टी को मैंने क्या कर दिया, minus infinity to t x one tau d tau, यही तो लिखा हुआ है। अगर इसको ध्यान से देखो, जैसे आप इनपुट को किसी टाइम, टाइम वेरिएबल फंक्शन से मल्टीप्लाई कर देते हो, हमेशा सिस्टम क्या हो जाता है, टाइम वेरिएंट। तो यहाँ इंटीग्रेटर की लिमिट तो सही है, लेकिन अंदर एक्स टाउ केवल रहता तो सिस्टम टाइम इनवेरिएंट होता, लेकिन एक्स टाउ का जो कोफिशिएंट है वो टाइम का फंक्शन हो गया है कि नहीं, एक्स टाउ या एक्स टी का जो कोफिशिएंट है वो टाइम का फंक्शन है। जैसे किसी इनपुट का कोफिशिएंट आउटपुट में क्या आ गया, टाइम का फंक्शन। सीधे सीधे सिस्टम क्या हो जाता है, टाइम वेरिएंट। वही चीज यहां हुआ है, पहले एक्स टी को कास टी से मल्टीप्लाई किया, यही सिस्टम टाइम वेरिएंट हो गया। उसको इंटीग्रेट करो चाहे कुछ भी करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो केवल अगर एक्स टाउ है तब मैंने ये सब बात की थी कि माइनस इन्फिनिटी, इन्फिनिटी या टी के अलावा लिमिट होगा, एक्स टाउ डी टाउ अंदर है तो हमेशा सिस्टम क्या होगा, टाइम इनवेरिएंट। अगर इन्हीं तीनों में से है, इन तीनों के अलावा कोई अगर वैल्यू आ गई तो सिस्टम हमेशा क्या होगा, टाइम वेरिएंट होगा। तो ध्यान देना, देखो इस चीज को मैंने यहां से रिलेट कर दिया, X T into cos T time variant था, उसी X tau into cos tau को मैंने इंटीग्रेट कर दिया, अभी भी ये कैसा सिस्टम होगा, टाइम वेरिएंट, क्योंकि इनपुट का जो कोफिशिएंट है वो कास एक टाइम वेरिएबल फंक्शन आ गया, टाइम का फंक्शन आ गया सिंपली, ठीक है।